मुस्लिम समाज के सदर आफिस खान के नितित्र में मक्सी की अमन पसंद आवाम द्वारा राजपाल के नाम 5000 पोसकार के माध्यम से अपील की गई है कि मुहन्यादफ सरकार को राजधरम पालन की नसीहत प्रदान करे यह अपील 25 सितंबर 2024 को ही हिंसा की घटना के संबंद में की गई है जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई थी और कई लोग खायल हुए थे इस हादसे के बाद प्रशाशन द्वारा घटना के 65 दिनों बाद भी आरोपियों की गिरफतारी नहीं हुई और ना ही पीडित परिवार को इलाज और आर्थिक साहिता प्रदान की गई जो मुझनिमीन हैं जो कातिल हैं वो सरेयाम पिर रहे हैं उने गिरफतार नहीं किया गया और हम लोगों को इस सर्दार की नाकाम निसाबित करती है कि इसमें सरकार भी नाकाम है, पुलिस भी नाकाम है या ये के ये हमारे साथ आख में चोरी खेज रहे हैं इसलिए हम सरकार से उताइश करते हैं कि इस तरह से अगर हुद्रिमों को बरसरे आम छोड़ दिया जाएगा मुसलिम समाज की ओर से ये आरोप भी लगाया गया है कि आरोपियों को बच्चाने के लिए और सबूतों को प्रभावित करने के उद्देश से CID जाँच कराई जा रही है जो की फरियादी पक्सद्वारा नहीं की गई थी मा ala walangवे खेची सिदंबर को मैं सिदंबर को मा खेच्च की अवी तक प्रससासन द्वारा आरोपियों को कि अरवध करतार नहीं किया गाया है इसी के संदर्ग में मक्सी में पोस्कार ठालई जा जा रहा है जब तक रफतार नहीं नहीं किया जाएगा पूरे जिले में पोस्टकाड अभियान चला जाएगा और प्रदेश में पोस्टकाड के माध्यम से अपनी मांग को सासन तक पोड़ जाएगा। मकसी में जो 25 सेप्टेंबर को गटना हुई थी उस संबन में गडित परिवाद के मुख्या सदर आशिप मेउद्वारा जो है गटना के संबन गिरफतारिया नहीं हुई है। इस संबन में सभी समाज जनों को मस्जित के अंदर एकत्री जब हुए तब उनसे अनुरोद कर पो मकसी में जुम्मे की नमाज के बाद टेंट लगा कर पोस्टकाट अभियान की शुरुवात की गई। पोस्टकाट अभियान मकसी के साथ ही मध्यप्रतेश के हर गाओं में जाकर लोगों से अपील करके पोस्टकाट लिखवाए जाएंगे।